आइए दोस्तों, आज डिस्कस करेंगे कि Bond Angle को आप डायरेक्ट कैसे देख सकते हैं, कैसे आप Bond Angle के सवाल सोल्व कर सकते हैं। तो कंपैरिजन ऑफ Bond Angles, यहां पे लिखेंगे comparison of Bond Angle। Bond Angle का कंपैरिजन कैसे होगा? पहला सवाल, कार्बन के मान लीजिए फ्लोरीन लगे हुए हैं चार, ठीक बात है जी। अगला बी में आपको दिया गया है, यहां पर वो क्या दे दे, नाइट्रोजन, और उसके साइड में सेम ले ले, साइड एटम सेम है फ्लोरीन, इस पे लोन पेयर होगा, ठीक बात है जी। थर्ड वाला आपको दे दे सल्फर, यहां पे ट्रिपल बॉन्ड से नाइट्रोजन जुड़ा है, नीचे सेम ले लेंगे एलिमेंट, सेम एटम सल्फर। इसमें पूछे कि ये इसका नाम दे दे अल्फा, इस एंगल का नाम दे दे बीटा, ठीक है जी, ये अल्फा, ये, ये अल्फा, ये बीटा, और इसका नाम दे दे यहां पे गामा, क्या नाम दे दे, गामा। पूछे इन तीनों को कंपेयर करो, Bond Angle कंपेयर करो। सबसे पहले ये क्या है, ये सिंगल बॉन्ड पेयर है, ठीक है जी, और यहां पे क्या है, लोन पेयर है। और यहां पर लोन पेयर मतलब देखो यहां पे रिपेल क्या करेगा, यहां पे बॉन्ड तोड़ने के बाद एक इलेक्ट्रॉन बचा था, यहां पे बॉन्ड तोड़ने की जरूरत नहीं है, इलेक्ट्रॉन कितने मिले हैं, दो, और यहां पर बॉन्ड तोड़ूंगा तो ट्रिपल बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन कितने मिलेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन। और ऑब्वियस सी बात है तीन इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन ज्यादा, फिर दो का, फिर सबसे कम किसका होगा, एक इलेक्ट्रॉन का। यानी कि सबसे ज्यादा रिपेल ये करेगा तो सबसे छोटा एंगल हो जाएगा ये, फिर उसके बाद बीटा, फिर उसके बाद अल्फा। ये ज्यादा रिपेल हुआ है तो सबसे बड़ा एंगल क्या होगा, ये होगा जी अल्फा वाला, ये लिख दे जी अल्फा, ऐसे लिख दे, ठीक है जी। ये बात, ये कंपैरिजन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है जी, या नहीं आया। अब थोड़ा सा और चलते हैं, थोड़ा सा और आगे चलते हैं और नए सवाल लेते हैं। इसके अलावा आप क्या ले सकते हैं, आप सेंट्रल एटम सेलेक्ट करें फास्फोरस, ये लोन पेयर है, ये क्लोरीन है, ये क्लोरीन है, ये क्लोरीन है। फिर से आप साइड एटम क्लोरीन ले, अब यहां पर डबल बॉन्ड से क्या लगा दें, ऑक्सीजन, और Bond Angle यही, इसका नाम अल्फा रखो, इसका नाम बीटा रखो। पूछे अल्फा और बीटा में कंपेयर कर, तो आप कैसे बताओगे, कैसे? देखो ये लोन पेयर है, लोन पेयर ज्यादा रिपेल करेगा। अब इस बॉन्ड को तोड़ोगे तो दो इलेक्ट्रॉन यहां पे हैं और दो इलेक्ट्रॉन यहां पे। एक शॉर्टकट वीडियो मैंने समझाई थी, एक्सप्लेन किया था lone pair bond pair repulsion कैसे होते हैं, उसमें बताया था ये इलेक्ट्रॉन क्या है, इसका एस कैरेक्टर ज्यादा होगा और रिपेल ज्यादा करेगा। नहीं तो आप ऐसे ध्यान रखें कि दो इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन है, लोन पेयर बोलते हैं नहीं, और ये बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन इतनी ज्यादा मूवमेंट नहीं दिखाएंगे।
इतनी ज्यादा मूवमेंट नहीं दिखाएंगे, ये रिपल्सन कम लगाएंगे, ये रिपल्सन ज्यादा लगाएंगे, ये रिपल्सन ज्यादा लगाएंगे, तो एंगल अल्फा छोटा हो जाएगा, एंगल बीटा क्या रहेगा, बड़ा हो जाएगा। I think ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी, ये कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो गया होगा। ठीक बात है जी, आगे चलें क्या, आओ चल लेते हैं। अब अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल, अगले सवाल में क्या कहता है, उसने लिया बोरोन, साइड सेंट्रल एटम ले लिया बोरोन, ये ले लिया बोरोन, यहां पे रखे फ्लोरीन, ठीक है जी, यहां पे रखे फ्लोरीन। यहां पे क्या लेंगे, दूसरे वाला, दूसरे वाला ऐसा लेंगे जो चार बॉन्ड बना सके, क्या कर सके, चार। सी यहां पे एफ, यहां पे एफ, यहां पे ले लिया डबल बॉन्ड ओ, ठीक है जी। आपसे पूछे इस एंगल का नाम अल्फा रख दे, इस एंगल का नाम बीटा रख दे और इस एंगल का नाम गामा रख दे। पोज करके आप इसका कंपैरिजन करके बता सकते हैं कि क्या ट्रेंड आना चाहिए, कि क्या ट्रेंड आना चाहिए। तो कैसे बताओगे आप, कैसे बताओगे? तो देखो ये सिंगल बॉन्ड है, एंगल होगा 120 डिग्री, ठीक है जी। ये भी हम सोच रहे थे 120 डिग्री होगा, लेकिन ये जो डबल बॉन्ड है इसको रिपेल करेगा, इसको रिपेल करेगा, ये बीटा वाला एंगल क्या हो जाएगा, छोटा, बीटा वाला एंगल क्या हो जाएगा, छोटा, और ये छोटा होगा तो ये गामा वाला क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। यानी कि इस पे क्या होगा, सबसे बड़ा एंगल ये हो जाएगा, क्योंकि देखो ओरिजिनल 120 था, 120 डिग्री था, इसने रिपेल किया, रिपेल किया तो ये एंगल कम हो जाएगा, और ये कम होगा तो मतलब ये 120 से बढ़ जाएगा और ये 120 से डिक्रीज कर जाएगा। सबसे बड़ा एंगल क्या हुआ, गामा, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, अल्फा, क्योंकि 120 है और ये 120 से भी कम हो गया। नाम क्या है इसका, इस एंगल का नाम है जी बीटा। अब बताओ क्या ये बात समझ में आई क्या? ये जो रिपल्सन मैंने बताया है ये रिपल्सन क्लियर हुआ क्या? ये रिपल्सन बताया आप, क्लियर हुआ क्या? ठीक है जी, ये क्लियर हुआ तो आगे चलते हैं। पहला एग्जाम्पल इसे साफ कर लेते हैं, कार्बन लेते हैं, कार्बन हाइड्रोजन लगा देंगे सी एच फोर, ठीक है जी, क्या ले लेंगे, सी एच फोर।
ठीक है जी, और इसमें एंगल ये रहा होगा। अब आप ही बताओ बी में क्या लें, ये ए था ये बी था। पहली बात ये देखें, यहाँ सिंगल बॉन्ड है, एक जैसा नहीं हो, कभी ये ऐसा लिया है वैसा नहीं लेंगे, कंपैरिजन थोड़ा सा बढ़िया करेंगे। यानी कि हम ले लेंगे फास्फोरस के साथ डबल बॉन्ड ओ, साइड में क्लोरीन अटैच कर लेंगे, कितनी, तीन। यहां तीन थे, यहां भी हमने लिया आंकड़ा तीन का। यहां पर Bond Angle देखेंगे, देखो बाद में देखते हैं, पहले लिख लेते हैं थर्ड वाला। थर्ड वाले में एग्जांपल क्या लेंगे, थर्ड वाले में एग्जांपल लेंगे यही, ये हमने इससे पहले भी किया था, लोन पेयर। अब इसमें इसमें डिफरेंस क्या है, ये अल्फा है, यहां जो एंगल होगा बीटा होगा, यहां जो एंगल होगा गामा होगा, और यहां एक एंगल होगा क्या, गामा के बाद ले लेंगे डेल्टा। ठीक है, और डी वाले में क्या होगा, देखो यहां तो लोन पेयर तो कोई है ही नहीं, यहां देखो कम करेगा तो ये बढ़ेगा, ये गामा वाला बढ़ जाएगा, बीटा वाला कम होगा, यहां ये कम तो होगा डेल्टा वाला, लेकिन बढ़ेगा क्या, बढ़ेगा क्या है ही नहीं। ठीक है जी, इतनी बात क्लियर हुई। उसके बाद अगला एग्जाम्पल लेते हैं जो हमने लिया था। ठीक है जी, ये एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। ठीक है, या फिर सेम एज it is ले लेते, पीछे वाले फ्लोरीन लिए थे उसमें, इसमें एंगल, इसके बाद देखो ये डेल्टा था, इस एंगल को लिख लो थीटा और इस एंगल को लिख लो फाई। ठीक है जी, अब इन बॉन्ड एंगल्स का कंपैरिजन होगा, कैसे करोगे, ये 109 डिग्री 28 का होगा। ठीक है, ये भी ऐसा होना चाहिए था, बट ये रिपल्सन कर, रिपल्सन बढ़ेगा, रिपल्सन बढ़ेगा तो Bond Angle, Bond Angle क्या होगा, ये वाला, ये वाला Bond Angle बढ़ जाएगा 109 डिग्री और 28 मिनट से बढ़ जाएगा और ये कम हो जाएगा। इसका मतलब इन तीन, तीनों की बात हम कर सकते हैं। ये क्या करेगा, ये तो 109 डिग्री से और ज्यादा डिक्रीज कर देगा। क्यों? क्योंकि इनमें देखा जाएगा इनका रिपल्सन किसका ज्यादा होगा, और ट्रिपल बॉन्ड का तो सबसे ज्यादा रिपल्सन था, ट्रिपल बॉन्ड का सबसे ज्यादा रिपल्सन था, तो सबसे बड़ा बॉन्ड क्या होगा, ये होगा फाई। ठीक है, फाई होगा। उसके बाद इन दोनों में रिपल्सन किसका, इसका, लेकिन इसके ऊपर तो कोई बॉन्ड नहीं है, तो माना किसका जाएगा, इसका। उसके बाद कौन आएगा, उसके बाद आएगा ये अल्फा बीटा गामा, उसके बाद आएगा गामा। ठीक है, अब बचे तीन। ठीक है, ये भी रिपल्सन खा चुका है, ये भी रिपल्सन, ये भी रिपल्सन खा चुका है, इसने कुछ नहीं खाया, तो हम लिखेंगे अल्फा। ठीक है जी, अब इसका मामला निपट चुका है।
ये मामला निपट चुका, ऊपर वाला, ये वाला, ये वाला मामला निपट चुका, बचे तीन, एक दो और तीन। अब रिपल्सन ज्यादा किसका? रिपल्सन ज्यादा इसका, यानी कि जो ये थीटा वाला है ये तो सबसे छोटा हुआ क्योंकि सबसे ज्यादा रिपल्सन खा के बैठा है। अब इन दोनों में कंपैरिजन करेंगे बीटा और डेल्टा में, तो यहां पे सबसे पहले आएगा बीटा। क्यों? क्योंकि इन दोनों में रिपल्सन कम इसने खाया है, ज्यादा इसने खाया, ज्यादा इसने खाया है, तो इसका Bond Angle और डिक्रीज होगा, तो यहां पे क्या आ जाएगा? यहां पे आ जाएगा डेल्टा। और सबसे लास्ट में कौन आएगा? कौन आएगा? थीटा, क्योंकि सबसे ज्यादा रिपल्सन खा के बैठा है। I think ये ट्रेंड आपको समझ में आया होगा कि कैसे एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है जी, आई बात समझ में? यानी कि एक बात गौर करें, इसने ज्यादा रिपेल किया है, इसने ज्यादा रिपेल किया है तो सबसे बड़ा एंगल यही होगा। जिसने रिपल्सन खाया है, अच्छा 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 अच्छा, सबसे बड़ा एंगल ये होगा, और जिसने रिपल्सन खाया है सबसे छोटा भी वही होगा। ये बात क्लियर हुई नहीं? आराम से देखिए, गौर से देखिए, गौर से देखिए। ठीक है जी, बात समझ में आई या नहीं आई? उसके बाद रिपल्सन किसने ज्यादा खाया है? डबल बॉन्ड वाले ने रिपल्सन ज्यादा दिया है। किसने दिया है? डबल बॉन्ड वाले, डेल्टा। तो यहां पे ये आएगा। उसके बाद इसने कम खाया है तो बीटा, और फिर देखते रहें इन दोनों में से, देखो ये कंपैरिजन था, कौन था? अल्फा वाला। अल्फा वाला कितने नंबर पे आएगा? तो आप देख सकते हैं यहां से, आराम से देख सकते हैं। ठीक है जी, ठीक, I think समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत है फिर भी आप कमेंट करके बस बता सकते हैं। Thanks for watching.